ये सत्ता पक्ष है, बीजेपी सरकार है, दलितों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, ऐसे ही होते रहेंगे और कितने होंगे। ये yogi जी के राम राज्य है। हमारे अंदर से मीडिया का विश्वास उठ चुका है हमारे लिए कि एक मीडिया और पुलिस प्रशासन दोनों एक ही हो चुके हैं। ये
जो आप मेरे पीछे चिता देख रहे हैं, ये उसी मासूम की चिता है। यहीं पे उसको जलाया गया है। परिवार का आरोप है कि पुलिस प्रशासन ने दबाव बनाकर परिवार पर यहाँ पर उस बच्चे को जलाया गया है। आप मुझे बताइए कि इस बात में कितनी सच्चाई है कि पुलिस प्रशासन ने परिवार पर दबाव बनाकर बच्चे को यहाँ पर जलाया गया?
इसमें मैम सब सच्चाई है। पुलिस प्रशासन ने बहुत ज़्यादा दबाव बनाया, ज़्यादा से ज़्यादा जी बिल्कुल।
दबाव बनाया तो उस दबाव के पीछे का कारण?
वो तो उन्हें प्रशासन को पता होना चाहिए क्यों दबाव बनाया, इसका कारण तो उन्हीं को पता होगा।
बच्चे की चिता को आप आ, जो है वो पिता ने दी या पुलिस वालों ने दी? ये सब जो आ, जो बच, आ, लाश को जो जलाया जाता तो उसकी एक तैयारी, एक प्रक्रिया होती है, वो परिवार ने की, वो घर जो परिवार है उन्होंने की, या ये सब तैयारी पुलिस प्रशासन ने पहले से कर रखी थी?
इसकी प्लानिंग तो तैयारी उन्होंने पहले से कर रखी थी, लेकिन हम लोगों को बट ये समझ में आया कि ये प्लानिंग ज़्यादा इन्हें अपने आप करेंगे तो हमने नहीं करने दिया।
आप लोगों को नहीं करने दिया?
हमने नहीं करने दिया उनके लिए। बट ये वो ये क्या है, अंत्येष्टि के लिए जो लाते हैं ये लकड़ी, वो भी लेके आए। और हम तो परसों आए थे तो ये पोस्टमार्टम के लिए इन्होंने रात में पोस्टमार्टम की है।
रात में बच्चे का पोस्टमार्टम?
बिल्कुल रात में पोस्टमार्टम हुआ है और मैं वहीं पर था। तब इन्हों की पता नहीं कौन था, एसपी साहब थे या कौन थे, उनकी साठगांठ हो गई थी कि इन्हें तुरंत शमशान घाट ले दिए जाए। और उसमें ट्राली में लकड़ी थी और एक इनके पास डीजल की कैन भी थी पुलिस प्रशासन के पास।
पुलिस प्रशासन के पास।
इसमें कमिश्नर साहब भी थे और डीएम साहब, सारे प्रशासन ही थे।
तो बच्चे को जब लेकर आया जा रहा था, बच्चे के शव को जब लेकर आया जा रहा, परिवार साथ में था या पुलिस जल्दी जल्दी में लेकर आई है?
पुलिस जल्दी कर रही थी, लेकिन हमने कहा था कि हमें तो जाने दीजिए, परिवार के जो सदस्य हैं, भाई हैं, पापा हैं और जो भी हैं, कम से कम देखने तो दीजिए। हमें इतने साढ़े तीन घंटे कम से कम एंबुलेंस में इन्हें रोक के रखा।
किस लिए?
हमने इनसे ये कहा था कि जहाँ बच्चा शहीद हुआ है ये उमेश पाल पार्क में, तो हम इनके डेड बॉडी के लिए वहीं रखेंगे।
जिस जहाँ पे अंबेडकर पोस्टर लगा हुआ है वहीं पे बच्चे का आप शव दहन करना चाहते थे, रखना चाहते थे,
जी। नहीं, हम बाहर रखना चाहते थे क्योंकि घर थोड़ी जगह कम थी। हमने कि यहाँ हुआ है, पाँच मिनट रखेंगे फिर ले जाएंगे। प्रशासन ने हमारी एक बात नहीं सुनी, नहीं सुनी।
नहीं सुनी।
हमारे लिए साढ़े तीन घंटे मैं एम्बुलेंस में था, एक नंदकिशोर नाम के थे, एक मुकेश, हम तीन लोग अंदर थे। हमने बहुत कोशिश करने के बावजूद भी धक्का मारने के तब तो एम्बुलेंस रुकी है। उनकी इतनी प्लानिंग वहीं से थी कि सीधे शमशान घाट ले दिया जाए और वहाँ जल्द से जल्द इनकी अंत्येष्टि के लिए संस्कार किया जाए, जितना जल्दी हो सके।
तो जो परिवार का जो एक प्रक्रिया होती है किसी भी शव के लिए, या जब कोई अपना जाता है तो उसकी एक प्रक्रिया होती है, क्या परिवार ने वो प्रक्रिया पूरी की?
कुछ नहीं होने दिया, सिर्फ संस्कार के जल्दी जल्दी लाने के चक्कर में लाया गया तो उनके पिताजी ने आग लगाई है बस, बाकी और उनने कुछ नहीं करने दिया। जो इसकी प्रक्रिया होती है जिस तरीका से, वो नहीं होने दी है।
बच्चे का बच्चे का चेहरा माँ ने देखा, बहन ने देखा,
वैसे देखा, फिर हमने साढ़े तीन घंटे के बाद में हमने कहा हम तो साहब बॉडी के लिए घर पे ले जाएंगे, तब बॉडी इनने एक घंटे घर पे ले जाने दी है,
एक घंटे घर पे।
एक घंटे के लिए। फिर उन्होंने इतनी जल्दी किया है, फिर तो प्रशासन जल्द से जल्द जल्द से जल्द करने के लिए तैयार था कि जल्दी ले जाओ यहाँ से।
बस पिता ने बच्चे के शव को अग्नि दी है, बाकी सारा काम प्रशासन, पुलिस प्रशासन ने किया।
जय हाँ, पुलिस प्रशासन ने किया है, फिर थोड़ा सा काम हमने भी किया है। हमने उनकी नहीं चलने दी, हमने कहा थोड़ा समय हमें तो दीजिए।
आपसे जब मेरी बात हो रही थी तो आपने बोला कि ये पूरी प्रक्रिया जो है वो पहले से ही तय की गई थी।
जी बिल्कुल।
किस तरह से?
ये घटना को जो इसने अंजाम दिया है उसके मुख्य जिम्मेदार जो हैं वो एसडीएम साहब हैं, मिलक के अमन डोभाल, और एक नायब तहसीलदार है जो होते हैं, उनके कहने पर डीएम साहब के गोली चलाई गई है।
एसडीएम साहब गोली चलाई।
जी, वो मौजूद थे उस टाइम, वो चाहते तो घटना के लिए रोक सकते थे।
आपने बताया था कि बच्चे के साइन लिए गए हैं, साइन के साइन के बारे में मतलब थोड़ा सा बताइए।
जी जी। सत्ताईस तारीख के लिए जब वो एग्ज़ाम दे के आए थे तो इन, मैं तो एक सुनी भी कह सकता हूँ, बल्कि ये मेरे साले थे, मैंने नहीं देखा, लेकिन मैं जो घर की स्थिति है जो मुझे बता रहे थे वो मैंने देखा है, सुना कि शाम के लिए ये लेके आए, जब पेपर देने पेपर दे के आए तब इन्होंने उनके साइन लिए थे।
पुलिस वालों ने बच्चे के साइन लिए,
जी, चौकी इंचार्ज ने ये जो इसमें बड़े हुए चौकी।
तो बच्चे ने घर में बताई ये बात की साइन?
जी बिल्कुल बताइए, ताई के लिए बताइए कि मेरे साइन लिए हैं। ताई ने मना भी किया कि तुमने साइन क्यों किए।
मैं अंगूठा लगाती, तुमने क्यों दिए? उन्हें तो टारगेट करके मारा है ये।
तो जब बच्चे के साइन लिए साइन लिए गए थे तो क्या बच्चा स्कूल से आ रहा था या वहाँ पे खेल रहा था? ये जो गोली गोलियाँ चली हैं, पथराव,
पेपर दे के घर से, घर में घुसे ही नहीं थे, जहाँ आप गए थे गेट पे गेट पे घेर लिया था उनके लिए कि आप साइन कर दीजिए।
पहले से पुलिस तैनात थी वहाँ पे।
जी जी। चौकी तो यहाँ था ही, चौकी के थे वो, सुरेंद्र सिंह चौकी इंचार्ज।
अच्छा। अच्छा, आप बता रहे हैं कि जो टीवी मीडिया जो आया है उन्होंने इस खबर को कुछ और ही रूप में लोगों को दिखाया, उस उस पे आप बताइए।
हाँ जी बिल्कुल मैम, मैं ये कह सकता हूँ, ये इतनी बड़ी घटना है कि पूरे देश में इसका जितना संज्ञान लिया जाए उतना कम ही कम है, क्योंकि दुखद घटना है, बहुत दुखद घटना है, लेकिन किसी मीडिया ने अभी तक इसे लाई फ्रंट लेवल पे नहीं दिखाया है, बिल्कुल इसे नीचे लेवल पे दिखाया है।
वो क्या मामला था जो आप बता रहे
वो ये मीडिया दबाव में होगा, प्रशासन दबाव में होगा, यही हो सकता है। मीडिया दबाव में होगा किसी के भी शासन के या सरकार के सत्ता पक्ष के या भाई किसी के भी, ये तो मैं नहीं जा सकता, इसे तो उन्हीं को पता होगा।
नहीं, आप एक मीडिया का नाम ले रहे थे, उस उसको बताइए।
हाँ जी बिल्कुल जी मैम, ये ये थे ए पी बी न्यूज़ वालों की एक मैम आई थी कल संस्कार के टाइम, इतने टाइम बट उस जगह पे वहाँ ए बी पी न्यूज़ वाली जी वहाँ आई थी।
एबीपी न्यूज़ से आई,
कैमरा इधर कर दीजिए, मेरे हाथ की तरफ मैं दिखा रहा हूँ। वहाँ आई थी तो बोल रही थी कि फायरिंग दोनों तरफ से चली है।
उन्होंने ये बात बोली कैमरे पे,
उन्होंने ये कैमरे पे इतना झूठ बोल रही थी कि दोनों तरफ से चली है, बट लेकिन पीड़ित से उन्हें पूछना चाहिए या नहीं चाहिए, पीड़ित से कुछ नहीं पूछा उन्होंने। आई थी और ये बात कह के और बोले थी सीओ साहब के गाड़ी पे फायरिंग हुई है। इतना झूठ फैला रही है मीडिया की, बहुत ज़्यादा झूठ फैला रही है।
तो सच क्या है आप बताइए।
सच तो मैं, मैं आपने मैंने बता ही दिया आपके लिए, वो आपने देख ही लिया।
क्या
सच तो इसमें यही है कि एक नाबालिग बच्चा गोली चला सकता है? नहीं ना। और महिला गोली चला सकती हैं? नहीं। जब वहाँ महिला थी, एसडीएम साहब थे, तो गोली शूटिंग के ऑर्डर किसने दिया उनके लिए? ये तो उनको पता होगा।
तो आप आपका कहना है कि उन्होंने बहुत झूठ जो है सारा झूठ बोला।
जी जी जी, बहुत झूठ बोला है इसमें। ये जो प्रदेश की योगी सरकार जी है, मैं इसे हाथ जोड़कर निवेदन करता हूँ कि इसके लिए जल्द से जल्द दोषियों को सज़ा दिला दी जाए।
उन्होंने शेयर।
जी, उसमें यह दिखाया है कि सीओ साहब की गाड़ी की फायरिंग हुई है और उसमें सीओ साहब की गाड़ी थी नहीं। सच कुछ और है, मीडिया दिखा कुछ और रही है। हमारा हम हमारे अंदर से मीडिया का विश्वास उठ चुका है हमारे लिए कि एक मीडिया और पुलिस प्रशासन दोनों एक ही हो चुके हैं ये।
ये संविधान की बात करते हैं, आज संविधान के खातिर एक बच्चे की जान गई है। सोलह साल के बच्चे की जो एग्ज़ाम चल रहे थे, एक माँ का बेटा गया है, एक पिता का सहारा गया है। उन्हें क्या पता दर्द क्या होता है। जब उनका कोई होता है तब तब दर्द पता होता है क्या होता है। ये अच्छा अच्छा किया या बुरा किया वो तो उन्हें पता होगा।
वो अपने घर में सबसे बड़े थे।
जी। अभी तक नहीं आरोपी को सज़ा मिली है, नहीं गिरफ्तार हुआ है, नहीं कुछ हुआ है। और पुलिस प्रशासन हमारे ऊपर दबाव बना रही है कि किसी तरह से ये हमारे लिए चाहे मौखिक से सही, चाहे किसी तरीके से सही ये बयान दे दें।
आप लोगों पे दबाव बना रहे।
जी जी बिल्कुल।
किस तरह के बयान की वो,
क्यों वो तो उन्हीं को पता होगा।
लेकिन आप पर दबाव बनाया जा रहा है।
जी दबाव बनाया, दबाव कल भी था, आज भी था और रहेगा।
आपको डर है कि अब आगे भी इस तरह की चीज।
जी जी हो सकता है।
ये पहला मामला है इस गांव में इस तरह के अ, अ, मतलब अ, एक अ, लड़ाई का माहौल, एक बहस का, ये पहला मामला है या आ, ऐसे और मामले भी हो चुके हैं?
लड़ाई तो वो कुछ नहीं हुई है, इसमें कोई लड़ाई वाली बात थोड़ी है। कोई दूसरा पक्ष होता तब मानते लड़ाई हुई है। ये तो प्रशासन ने अपनी मनमानी की है उस बोर्ड के लिए उखड़वाने के लिए। महिला ने नहीं उखड़ने दिया, उन्होंने सीधे शूटिंग करवा दी। इतने में ही उन्हें यह भी शर्म नहीं आई कहते हुए कि एक बच्चे के ऊपर गोली हम क्यों चला रहे हैं, थोड़ा दया तो खाते। आवेश चौहान जिसका नाम, जिसने गोली चलवाई है।
आवेश चौहान।
जी, उसको उन्होंने लाइन हाजिर कर दिया। अरे हम चाहते तो उसके लिए तुम उसको निलंबित नहीं, उसके लिए जिसे बोलते हैं बर्खास्त करते, डीएम साहब के लिए बर्खास्त करते, लेकिन कुछ नहीं। ये सत्ता पक्ष है, बीजेपी सरकार है, दलितों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, ऐसे ही होते रहेंगे और कितने होंगे। ये yogi जी के राम राज्य है।
आपकी क्या मांगे हैं प्रशासन से, थोड़ा सा उस पर बताएं।
हमें प्रशासन से और प्रदेश की सरकार से, राष्ट्र और गवर्नमेंट से यही मांग है कि दोषियों के लिए सख्त से सख्त सज़ा सुना दी जाए और उमेश पाल के लिए न्याय मिलना चाहिए। हमारी यही मांग है। जिस तरीका की ये घटना के लिए अंजाम दिया है, जैसे उसे फांसी हो और इनके परिवार के लिए दुखद घटना में सरकार कंधे से कंधा मिला के खड़ी हो। जिस तरीका से इन्होंने प्रयागराज में एक कांस्टेबल को मार दिया था तो उसके घर वालों के लिए सरकारी नौकरी दी है yogi जी ने, उसी तरीका से इसके लिए भी इनको नौकरी दी जाए और इनके सम्मान के लिए इनकी प्रतिमा लगा दी जाए। बाबा साहब की जो अंबेडकर की मूर्ति लगनी है वह पार्क बना दी जाए, उसके बराबर में इनकी प्रतिमा भी लगा दी जाए। ये शहीद हुए हैं।